इस movie का नाम दो हज़ार सड़सठ है, जो 2020 में आई थी। movie के स्टार्ट में हम दो हज़ार सड़सठ का वक्त देखते हैं, जहां पूरा अर्थ क्लाइमेट चेंज की वजह से बर्बाद हो चुका है। धरती पर oxygen ना के बराबर है। पूरी दुनिया में सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में एक ऐसी जगह है जहां आर्टिफिशियल oxygen बनाने में इंसान सफल हुए हैं, लेकिन ये oxygen काफी महंगा होता है और साथ ही इस oxygen की वजह से सिकनेस नाम की बीमारी भी लोगों को हो रही है। यहाँ पर हम एक आदमी को देखते हैं जिसका नाम Ethan है। वो अपनी पत्नी से काफी प्यार करता है और उसकी पत्नी को भी अब सिकनेस नाम की बीमारी हो चुकी है। वो अपनी पत्नी को किसी भी तरह इस बीमारी से बचाना चाहता है। अब एक दिन Ethan को Regina बुलाती है, जो oxygen बनाने वाली कंपनी की चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर है। वो Ethan को बताती है कि अगर सिकनेस नाम की ये बीमारी अगर इसी तरह दुनिया में फैलती रही तो एक दिन हर एक इंसान इसी बीमारी से इन्फेक्ट हो जाएगा और पूरी दुनिया में एक दिन इंसानों का नामो निशान मिट जाएगा। फिर वो Ethan को एक लैब में ले जाती है जहां एक चमकदार मशीन होती है। वो Ethan को बताती है कि ये एक time machine है जो तुम्हारे पिता ने आज से बीस साल पहले बनाई थी और तुम्हारे हाथ में जो वॉच है वो इस time machine का एक पार्ट है। असल में जब Ethan छोटा था तब उसके पिता ने ये वॉच उसके हाथ में लगा दी थी जिसे वो निकाल नहीं सकता और इस मशीन को चलाने के लिए इन्हें इस वॉच की जरूरत है। इसके बाद Ethan को बताया जाता है कि उन्हें चार सौ साल आगे भविष्य से एक मैसेज मिला है जहां भविष्य के लोगों ने Ethan को भविष्य में चार सौ साल आगे भेजने को कहा है। यहाँ लैब के डॉक्टर Ethan को ये भी बताते हैं कि हमें ये भी पता चला है कि अब से चार सौ साल बाद की दुनिया दोबारा पहले जैसी हो चुकी है, मतलब कि वहाँ प्लांट्स और oxygen है, यानी कि वहाँ का एनवायरनमेंट अब दोबारा इंसानों के रहने के लायक हो चुका है। और वो लोग कहते हैं कि तुम्हें तुम्हारे डेट के एक्सपेरिमेंट के अकॉर्डिंग वहां जाना है और वहां से oxygen और प्लांट्स को लेके वापस आना है, जिसे वापस से हम यहाँ पर दोबारा लाइफ स्टेबल कर लेंगे। लेकिन Ethan वहां जाना नहीं चाहता था क्योंकि उसकी वाइफ बीमार थी। लेकिन साइंटिस्ट को लगता था कि अगर सच में Ethan वहां फ्यूचर में चला जाए तो वो लोग इस दुनिया को ठीक कर सकते हैं। और उसके बाद हम देखते हैं कि Ethan अपने दोस्त जुड के साथ है जो उसे फ्यूचर में जाने को कहता है, लेकिन Ethan फ्यूचर में जाना नहीं चाहता क्योंकि वो अपने डेट की तरह नहीं बनना चाहता था जो अपने प्रोजेक्ट के लिए अपनी फैमिली को छोड़कर चले गए थे। और Ethan की मदर की डेथ के बाद से ही जुड ने एक बड़े भाई की तरह उसका ख्याल रखा था। Ethan अपने डेट की तरह अपनी वाइफ को छोड़कर जाना नहीं चाहता था, लेकिन जुड उसे समझाता है कि तुम्हारी वाइफ बीमार है जिसे ठीक करने का एक ही उपाय है कि तुम फ्यूचर में जाकर प्लांट्स को यहाँ लेके आओ, जिससे यहाँ का एनवायरनमेंट दोबारा ठीक हो जाएगा, जिससे तुम्हारी वाइफ भी ठीक हो जाएगी। अब Ethan अपने घर पर अपनी वाइफ से ये सभी बातें बताता है जो सुनकर वो दुखी होती है, लेकिन तभी वो Ethan को फ्यूचर में जाने को कहती है क्योंकि इससे पूरी दुनिया फिर से ठीक हो सकती है। अब दूसरे दिन काफी सोचने के बाद Ethan Regina के पास जाता है, उसे कहता है कि मैं जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है कि अगर इस वायरस की वैक्सीन मिली तो सबसे पहले मेरी वाइफ को ठीक करना पड़ेगा, जो सुनकर Regina मान जाती है। जिसके बाद Ethan को फ्यूचर में भेजने की तैयारी होने लगती है। वो लोग Ethan को एक खास सूट पहनाते हैं, उसके साथ ही उसे एक डिवाइस भी देते हैं जिसकी मदद से वो फ्यूचर में जाने के बाद भी उनके साथ कनेक्ट रहेगा। लेकिन इस बीच सब लोग परेशान भी थे क्योंकि उन्हें नहीं पता कि Ethan वापस कैसे आएगा। अब Ethan को मशीन में बैठाया जाता है और मशीन को जैसे ही चालू की तो Ethan लाइट की स्पीड से इस दुनिया से चार सौ साल आगे फ्यूचर में पहुंच जाता है। वो एक जंगल में गिरता है जहां चारों तरफ सिर्फ प्लेट्स होते हैं, साथ ही वहां का oxygen काफी ज्यादा होता है जिसे लेने पर Ethan को काफी अच्छा लगता है। अब वो वहां से आगे आता है जहाँ उसे एक स्केलेटन्स दिखता है जिसके सिर पर किसी ने गोली मारी होती है। उसके पास जाकर देखने पर उसे पता चलता है कि ये स्केलेटन्स किसी और का नहीं बल्कि खुद उसका है। वो स्केलेटन्स का हाथ देखता है तो उसके हाथ में भी वैसा ही डिवाइस होता है जो उसके हाथ में है। साथ ही वो डिवाइस जो वैज्ञानिकों ने उससे दिया था जिसकी मदद से वो इस दुनिया से साल दो हज़ार सड़सठ के साथ कनेक्ट रहेगा, वो डिवाइस वहाँ पड़ा होता है। ये सब कुछ देख Ethan काफी डर जाता है। वो अपने हाथ का और वहाँ पड़े डिवाइस को देखता है। स्केलेटन्स के पास पड़े डिवाइस में ग्रीन लाइट जल रही होती है, जबकि Ethan के हाथ की डिवाइस में रेड लाइट जल रही होती है। अब रात हो जाती है और Ethan को भूख लगती है। वो जंगल से बेरिस तोड़कर खाता है, जिसे खाने के बाद उसकी तबीयत बिगड़ने लगती है। उसे नहीं पता था कि उसने जो बेरीज खाए है वो जहरीली थी। वो वहीं पर ही बेहोश हो जाता है और उसके हाथ में लगे डिवाइस के मदद से साल दो हज़ार सड़सठ में वैज्ञानिक को पता चल जाता है। कुछ देर बाद जब उसे होश आता है तब उसके सामने उसका दोस्त जुड होता है, जिसे Ethan को बचाने के लिए दो हज़ार सड़सठ से भेजा गया था। अब दूसरी सुबह उन दोनों को कुछ आगे जाने पर उन्हें एक डोर दिखता है। अब हम देखते हैं कि Ethan का वही स्केलेटन्स जो हमने पहले देखा था वो अब इस डोर के आगे पड़ा था, जिसका मतलब पास में जरूर कुछ बदला गया है। लेकिन उसी वक्त एक स्कैनर आके Ethan की आंखों को स्कैन करता है, जिसे वो डोर खुल जाता है, जिसके अंदर जाने पर उन्हें पता चलता है कि ये वही लैब है जहां से इन लोगों ने ये सब कुछ शुरू किया था। और अब उनके सामने time machine थी जिसकी मदद से ये लोग वापस अपने टाइम में जा सकते थे। लेकिन उस time machine के ऊपर एक टाइमर था जिसे उन्हें पता चलता है कि ये लैब चार घंटे के बाद ब्लास्ट हो जाएगी और इस सिस्टम को इसलिए ऐसे डिजाइन किया गया था ताकि कोई इस time machine का गलत फायदा ना उठा सके। और अब उन्हें जल्दी से जल्दी प्लांट्स और oxygen कलेक्ट करके वापस अपने टाइम में जाना है। लेकिन तभी oxygen कलेक्ट करने वाली मशीन खराब हो जाती है, जिसे वो लोग काफी परेशान हो जाते हैं और अब उन्हें कुछ भी करके चार घंटों में मशीन को ठीक करके वापस जाना है। वो लोग वहां से बाहर आते हैं जहां जगह जगह पर उन्हें ह्यूमन स्केलेटन दिखते हैं, जिसे उन्हें पता चलता है कि इंसानों के खत्म होने के बाद ये सिटी प्लांट्स में बदल गई थी। यहाँ Ethan अपने फ्यूचर के घर में जाता है जहां उसे अपनी वाइफ का स्केलेटन्स देखता है, जिसे वो काफी इमोशनल हो जाता है। बाद में वो फ्यूचर में मिली रिकॉर्डिंग को ऑन करता है, तब उसे पता चलता है कि उसे गोली मारने वाला कोई और नहीं बल्कि उसी का दोस्त जुड मारेगा। ये रिकॉर्डिंग जुड भी सुन लेता है और अपनी गन निकाल लेता है, लेकिन Ethan उसे कहता है कि वो जल्द से जल्द मशीन को ठीक कर लेगा। जिसके बाद जुड और Ethan वापस लैब में आते हैं और उनके पास अब सिर्फ सैंतीस मिनट ही बचा है। यहीं पर Ethan अपने स्केलेटन्स देखने जाता है कि क्या जुड को रोकने पर उसका फ्यूचर चेंज हुआ है, लेकिन वो देखता है अभी भी उसका स्केलेटन्स वहीं पर पड़ा है और अब वो अपना फ्यूचर को देखना चाहता है, इसलिए वो अपनी डिवाइस की बैटरी को फ्यूचर की डिवाइस में लगा देता है, जहां उसे एक वीडियो दिखता है जिसमें जुड ने उसे मारा था। और अब ये देख जुड उसे समझाता है कि हमारे बचने के चांस वैसे भी कम है और हम oxygen कलेक्टर को ठीक करेंगे तो बहुत टाइम जाएगा, इसलिए हमें इससे पहले ही time machine में बैठकर वापस चले जाना चाहिए। लेकिन Ethan उसकी बात ना मानकर उसे एक रूम में बंद कर देता है। उसके बाद वो अपने डेड के होलोग्राम को ऑन करता है, जहां उसके डेड बताते हैं कि वो इंसानियत को बचाने के लिए ये time machine बनाई थी, लेकिन Regina इस time machine का गलत यूज करना चाहती थी, जो बात Ethan के डेड को पता थी, इसलिए उन्होंने मशीन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट को Ethan के डीएनए के साथ कनेक्ट कर देते हैं और।
और जब ये बात Regina को पता चलती है तब गुस्से में आके Regina Ethan के पेरेंट्स को मार दिया और इस सब में झूठ भी Regina से मिला हुआ था। ये सब कुछ देख Ethan काफी दुखी होता है कि जिसको उसने अपना भाई माना था उसी ने उसके पेरेंट्स को मारा था और इतने सालों से वो अपने डेड को गलत समझता था, वो भी झूठ के कहने पर। और अब Ethan Regina को रोकने के लिए time machine को डिस्ट्रॉय करने जाता है, लेकिन तभी वहां जुड आके उसे रोकता है और कहता है कि Regina ने इसलिए भेजा है कि जब Ethan oxygen प्लेट्स को ठीक कर रहा हो तब मैं उसे मार दूं, लेकिन जुड भी Ethan को अपना भाई मानने लगा था, इसलिए वो Ethan को मारने के बजाय खुद को ही मार डालता है। उसके बाद Ethan oxygen कलेक्टर को ठीक कर देता है और सारे प्लांट्स को time machine में रखकर सपने टाइम यानी दो हज़ार सड़सठ में भेज देता है। यहाँ Ethan ने अपने डेड के मर्डर और Regina की सच्चाई दुनिया के सामने लाता है, लेकिन वो खुद अपने टाइम में नहीं गया था, जिसे Regina का सारा प्लान डिस्ट्रॉय हो जाता है और Regina को पुलिस पकड़ लेती है, जहां Ethan अपनी वाइफ के लिए फ्यूचर से फ्लावर भी बेचता है और खुद फ्यूचर में time machine को डिस्ट्रॉय कर देता है, जिसे कोई भी इस time machine का गलत यूज न कर सके। और जब Ethan लैब से बाहर आता है तो उसे कोई भी स्केलेटन्स नहीं दिखता, जिसका मतलब कि उसने फ्यूचर को बदल दिया है, जिसे इंसानियत बच जाती है।